ब्यापार मंडल ज्वाला मुखी की आपात बैठक ज्वाला मुखी में परधान अनीशूत की अधिक्सता में संपन हुई जिसमें शहर के ब्यापारियों ने भाग लिया वैठक में चर्च हुई की परदेश सरकार ने हिमाचल परदेश की मंदिरों को 23 अप्राल से बंद करन में विरोध किया और सरकार से आगरह किया कि इस फैंसले पर बुनर विचार कर बापिस लिए जाएं ताकि भ्यापारी वर्ग पर किसी प्रकार का प्रहार उनकी रोजी रोटी पर ना हो ब्यापार मंडल के अधिक्स ने कहा कि ज्वाला मुकी जैसे धार्मिक स्थल कि ब्या संकटकाल से भूरी तरह से हताश और निराश होकर वैठा हुआ है उसको भूखे बनने की नौवत ना आने पाए। उन्होंने इस बावत मुख्य मंत्री को SDM के माधियम से भी ग्यापन भेजने की बात कही हैं ताकि सरकार तक व्यापारियों की आवाज पहुंच सके। उन्ह से हजारों लोगों की रोजी रोटी पर खत्रा पैदा हो गया है। यदि सरकार ने व्यापारियों की मांग पर गौर नहीं किया तो व्यापारी सरकार की किसी भी नीतियों और खाहरे करमों को क्रियानवित करने में सहयोग नहीं करेंगे। और सरकार के खिलाब जोड़दा बैपार परकोष्ट जिला देरा इसका धिरोध करता है और धार्मी के स्थनों को खोड़ने के लिए एक S.O.P. जारी करके सरधालों को दर्शन कराए जाएं और मैं मुख्य मंत्री से मांग करता हूँ कि धार्मी के स्थलों का जो नेने लिया गया है वो बापस लिया जाए प्याल टीवी के लिए जुहाला मुखी से बंकाई शर्मा की रिपोर्ट